मलाइका के पिता अनिल अरोडा की मौत के 24 घंटे बाद सारे राज धीरे धीरे करके खुलने लगे हैं पता चला है कि मलाइका और उनके पिता की उम्र में सिर्फ 11 साल का अंतर था मलाइका के पिता अनिल कुल्दीप महता उम्र में बेटी से सिर्फ 11 साल बड़े थे मलाइका ने खुद इस बात को कुछ देर पहले कन्फर्म किया है मलाइका का जन्म 23 अक्टूबर 1973 को हुआ था वो 50 साल की हैं वहीं मलाइका ने कुछ देर पहले अपने पिता को लेकर एक पोस्ट शेर की जिसमें उन्होंने लिखा हमें अपने प्यारे पिता अनिल महता के निदन की घोशना करते हुए बहुत दुख हो रहा है वो एक सौम आत्मा, एक समर्पे दादा, एक प्यारे पती और हमारे सबसे अच्छे दोस्त है इस नुकसान से हमारा परिवार गहरे सदमे में है और हम इस कठिन समय में मीडिया और शुब चिंदकों से गोपनियता का अनरोत करते हैं हम आपकी समझ समर्थन और सम्मान की सरहना करते हैं आभार के साथ जौइस, मलाइका, अमरता, शकील, अरहान, अजान, रियान, कैसपर, एकसल और डफी इसमें मलाइका ने अपने पिता की जुनमति थी और मौत का दिन भी लिखा है पोस्ट में अनिल महता की जुनमति थी 22 फरवरी 1962 लिकी हुई है वहीं मलाइका का जन 1973 को हुआ था उस हिसाब से अनिल महता मलाइका से सरफ 11 साल बड़े थे यह अपने आप में अनुखा मामला बन गया है लोग इस पर तरह तरह के सवाल पूछ रहे हैं कोई पूछ रहा है कि कोई पिता अपनी बेटी से सिर्फ 11 साल बड़ा कैसे हो सकता है बताय जा रहा है कि अनिल महता मलाइका और अमरता के बाइलोजिकल फादर थे मलाइका की मा ने दो शादियां की पहले पती से मलाइका और अमरता पैदा हुई बाद में मलाइका की मा ने पहले पती को तलाग दे दिया और फिर अनिल महता से शादी कर ली अनिल मलाइका की मा जॉयस से उम्र में काफी छोटे थे मलाइका और अमरता के असली पिता कौन है किसी को नहीं मालूम अनिल महता की मौत के बाद ये पता चला है कि वो मलाइका के सोतेले पिता थे अब तक सब को यही पता था कि अनिल महता ही मलाइका के असली पिता है इस आत्मत्या में अभी कई और राज भी खुलेंगे जो पलिस और आम लोगों को और ज़ादा चौकाएंगे